नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube channel update your GS में स्वागत है। दोस्तों आज हम पर्यावरण अध्ययन से संबंधित लगभग 30 प्रश्न लेके आए हैं जो super TET, MP TET, UP TET, C TET इत्यादि परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब हम प्रैक्टिस सेट, पर्यावरण के प्रैक्टिस सेट एक से शुरुआत करते हैं। तो पर्यावरण प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न है हमारा, भारत में लड़के व लड़कियों की विवाह की न्यूनतम आयु कितनी है? तो आपको बता दें कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अनुसार भारत में लड़के व लड़कियों के विवाह की न्यूनतम आयु 21 से 18 वर्ष है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, 21 से 18 वर्ष है। ठीक है दोस्तों, अब हम अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर दो है हमारा, निम्नलिखित में से जड़ का कौन सा कार्य पौधे के लिए नहीं है? जड़ का कौन सा कार्य पौधे के लिए नहीं है? ठीक है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, ह्यूमस उपलब्ध कराना। आपको बता दें जड़ पौधे का बहुत महत्वपूर्ण भाग होता है। जड़ का कार्य पौधे के लिए निम्न होता है: भोजन भंडारण, पौधों को सहारा देना, जल तथा खनिजों का अवशोषण करना, जबकि ह्यूमस मिट्टी के द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, तो इसमें पूछा है कौन नहीं है, तो यही नहीं है। ठीक है, ऑप्शन बी राइट आंसर। अगले प्रश्न को देखेंगे, प्रश्न नंबर तीन है हमारा, प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे निम्न में से किसे सोख लेते हैं? तो किसे सोख लेते हैं दोस्तों? कार्बन डाइऑक्साइड को। कार्बन डाइऑक्साइड को प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे कार्बन डाइऑक्साइड, जिसे CO2 कहते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को सोख लेते हैं तथा ऑक्सीजन गैस मुक्त करते हैं, जिससे पर्यावरण शुद्ध बना रहता है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि हम डेली रात रात नौ बजे एक प्रैक्टिस सेट के साथ आएंगे, बाल मनोविज्ञान और पर्यावरण में से तीस प्रश्नों के साथ आएंगे डेली रात नौ बजे। ठीक है दोस्तों, तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारा अगला आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस पर देखेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौबीस है, कुल मिला के क्वेश्चन नंबर चौथा है, <clears throat> निम्न में से कौन सा, निम्न में से कौन ऊर्जा का अक्षय संसाधन नहीं है? यहाँ पूछा है ऊर्जा का अक्षय संसाधन नहीं है, तो इसमें ऊर्जा का अच्छा अक्षय संसाधन कौन सा नहीं है दोस्तों? तो पेट्रोलियम। पेट्रोलियम ऊर्जा का अक्षय संसाधन नहीं है।
आपको बता दें, अक्षय ऊर्जा का संसाधन वे होते हैं, अक्षय ऊर्जा के संसाधन वे होते हैं जिन्हें एक बार प्रयोग करके पुनः प्रयोग में लाया जा सकता है। अतः सूर्य, वायु एवं जल अक्षय ऊर्जा संसाधन के अंतर्गत आएंगे। पेट्रोलियम एक बार प्रयोग के बाद पुनः प्रयोग में नहीं आते, अतः यह क्षय ऊर्जा संसाधन के अंतर्गत आता है। तो यह किसके अंतर्गत आता है दोस्तों? क्षय, पेट्रोलियम क्षय संसाधन के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, हमारा ये क्वेश्चन है, काफ़ी लंबा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पाँच है। किसी पर्वतीय क्षेत्र में प्रेक्षण करने पर यह पाया गया कि लोगों ने अपने घर पत्थर, मिट्टी, लकड़ी और चूने से बनाए हैं। यह घर दो मंजिलें हैं। नीचे की मंजिल पर जानवरों को रखते हैं तथा ज़रूरत का सामान भी इकट्ठा करके रखते हैं। वह स्वयं पहली मंजिल पर रखते हैं रहते हैं। सभी घरों की छतें समतल हैं तथा इन्हें पेड़ों के मोटे तनों से बनाया गया है। यह पर्वतीय क्षेत्र नीचे दिए गए किस प्रदेश का भाग है? तो यह किस प्रदेश का भाग है दोस्तों? ऐसे प्रश्न CTET में और MPTET में बहुत ही पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, जम्मू कश्मीर। दोस्तों आपको बता दें, जम्मू कश्मीर के लेह में लेह में लोग अपना घर पत्थर, मिट्टी, लकड़ी से बनाते हैं तथा दीवार पर मिट्टी तथा चूने की पुताई हुई पुताई की हुई होती है। यह घर दो मंजिलें होते हैं जिसमें पहली मंजिल पर परिवार रहते हैं, नीचे की मंजिल पर जानवरों को रखते हैं तथा ज़रूरत का सामान इकट्ठा करके रखते हैं। सर्दी के दिनों में परिवार भी नीचे की मंजिल पर जानवरों के पास ही रहते हैं। नीचे की मंजिल में कोई खिड़की नहीं होती। इन घरों की छतें समतल होती हैं। छत को मजबूत बनाने के लिए पेड़ों के मोटे तने इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छः पे। दूध में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा होता है? तो दोस्तों दूध में पाया जाने वाला प्रोटीन केसीन होता है। दोस्तों दूध, दही, पनीर में केसीन नामक प्रोटीन पाया जाता है। और आपको बता दें कि नाखून नाखून में, खुर में, सींग, बाल, चोंच में केराटिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। और आपको बताएं दालों दाल में प्रोलेमिन्स नामक प्रोटीन पाया जाता है। दोस्तों हम इससे संबंधित, प्रोटीन से संबंधित एक वीडियो बनाए हैं, उसको आप देख लीजिएगा कि किस में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है। अनाज में, अंडे के सफ़ेद भाग में, अंडे के पीले भाग में कौन कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं, गुणसूत्र में, हड्डी में कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं, उपास्थि में। ठीक है दोस्तों, तो हमारे इस वीडियो को देख लीजिएगा। तो दोस्तों <clears throat> अगला क्वेश्चन है हमारा सात नंबर क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर सात है दोस्तों, खाद्य संरक्षण। खाद्य संरक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा न ठीक नहीं है? खाद्य संरक्षण के लिए कौन सा जोड़ा ठीक नहीं है? तो दोस्तों आलू से चिप्स बनता है, ठीक है, सेब से जैम बनता है, ठीक है, कच्चा आम अचार बनता है, पर दूध से पनीर नहीं बनता। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आप देखिए, खाद्य संरक्षण के दृष्टि से दूध पनीर का जोड़ा गलत है, ठीक है, क्योंकि दूध से बने पनीर को ज़्यादा देर तक संरक्षित करके सुरक्षित नहीं रखा जा सकता, जबकि आलू से बने चिप्स, कच्चे आम से बना अचार तथा सेब से बने जैम अत्यधिक समय तक संरक्षित करके सुरक्षित रख सकते हैं, पर दूध से बना पनीर अधिक समय तक नहीं रखा जाता। तो ठीक है, तो इसमें पूछा था कौन जोड़ा ठीक नहीं है, तो दूध से बना पनीर जोड़ा ठीक नहीं है। ठीक है दोस्तों, अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर है हमारा आठ। अगर कचरा पीने से, कचरा पीने के पानी में, कचरा पीने के पानी में मिल जाए तो कौन सी बीमारी फैलेगी? ठीक है दोस्तों, तो स्कर्वी रोग तो होगा नहीं, मलेरिया तो होगा नहीं, एनीमिया तो होगा नहीं, होगा क्या? टाइफाइड। दोस्तों कचरा युक्त दूषित जल के सेवन से टाइफाइड नामक बीमारी फैलती है। ठीक है दोस्तों, यह जीवाणु से होने वाला रोग है। आपको बता दें कि जीवाणु से होने वाला यह रोग आंत्र ज्वर अथवा आंत का बुखार के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, अन्य विकल्पों में इसका विटामिन विटामिन सी के, विटामिन सी के कारण स्कर्वी रोग होता है, मलेरिया मच्छर के कारण होता है तथा एनीमिया एनीमिया खून की कमी के कारण होता है। ठीक है दोस्तों, तो कौन पूछ, क्या पूछा था? कचरा पीने के पानी में मिल जाए तो कौन सी बीमारी फैलेगी? तो टाइफाइड फैलेगी। ठीक है दोस्तों, अब अगले प्रश्न को देखेंगे। प्रश्न नंबर है हमारा नौ। एम एस स्वामीनाथन कौन थे? पत्रकार थे, कृषि वैज्ञानिक थे, पारिस्थितिकी वैज्ञानिक थे, परीक्षी वैज्ञानिक थे। तो आपको बता दें दोस्तों, एम एस स्वामीनाथन कृषि वैज्ञानिक थे। इन्हें भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। एम एस स्वामीनाथन को भारत का, भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। इन्होंने उन्नीस सौ छाछठ में, इन्होंने उन्नीस सौ छाछठ में, उन्नीस सौ छाछठ में मैक्सिको के बीजों को पंजाब को घरेलू किस्मों के साथ मिश्रित कर उच्च उत्पादकता वाले गेहूं के संकर बीज विकसित किए। इनको विज्ञान एवं अभियांत्रिकी के क्षेत्र में उन्नीस सौ नवासी में भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण से पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। दोस्तों, एम एस स्वामीनाथन भारत में कृषि वैज्ञानिक के जनक माने जाते हैं और नॉर्मन ई बोरलाग को, नॉर्मन ई बोरलाग को विश्व में कृषि वैज्ञानिक का जनक माना जाता है। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा दस है, वनों के महत्व के कारण बताइए। वनों से कौन कौन सा महत्व है? ठीक है दोस्तों, तो ग्रीन गोल्ड इसका मुख्य कारण है, वनों के महत्व के कारण ग्रीन गोल्ड। आपको बता दें वन हमारे लिए अनेक प्रकार से उपयोगी हैं। वन हमें विभिन्न प्रकार की लकड़ियाँ, गोंद, शहद तथा विभिन्न प्रकार की औषधि मिलती हैं। इसी कारण वृक्षों को हरा सोना यानी ग्रीन गोल्ड कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैसें हैं? कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? तो आपको बता दें कार्बन डाइऑक्साइड भी ग्रीन हाउस गैस है, मीथेन भी ग्रीन हाउस गैस है, जलवाष्प भी ग्रीन हाउस गैस है। इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। और आपको बता दें कि कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, methane, chlorofluorocarbon, nitrous oxide, ozone, ये छह प्रकार के ग्रीन हाउस गैसें देखी जाती हैं। अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर बारह है हमारा, निम्नलिखित में से त्योहारों के उस समूह को चुनिए जिन्हें पूर्णिमा को मनाया जाता है। पूर्णिमा को मनाया जाता है। पूर्णिमा को कौन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है दोस्तों? होली मनाई जाती है, रक्षाबंधन मनाया जाता है, गुरु नानक जन्म दिवस मनाया जाता है। तो होली, रक्षाबंधन, गुरु नानक जयंती पूर्णिमा को मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा तैंतीस, क्वेश्चन नंबर हमारा तेरह हो जाएगा, तेरह तेरह हो जाएगा। पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? आपको बताना है दोस्तों पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है। तो पुष्कर मेला दोस्तों अजमेर में आयोजित किया जाता है। पुष्कर मेला राजस्थान के अजमेर में आयोजित किया जाता है। अजमेर से 11 किलोमीटर दूर हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल पुष्कर है। यहाँ पर ब्रह्मा का मंदिर है। यहाँ पर कार्तिक पूर्णिमा को मेला लगता है जिसमें बड़ी संख्या में देशी विदेशी पर्यटक आते हैं। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा है चौदह, निम्नलिखित में से विषम को चयनित कीजिए। सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, प्राकृतिक गैस। तो आपको बता दें दोस्तों इसमें विषम है प्राकृतिक गैस। ठीक है, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा तथा ज्वारीय ऊर्जा अपरंपरागत तथा अपरंपरागत तथा नवीकरणीय ऊर्जा है, जबकि प्राकृतिक गैस परंपरागत एवं अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों प्रश्न की व्याख्या को जरूर सुनिएगा, इसमें कई प्रश्न मिल जाते हैं। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखेंगे दोस्तों, जल की आर्द्रता नमी को किसके द्वारा मापा जाता है?
पैंतीस, पैंतीस का पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी हाइग्रोमीटर। जल की आर्द्रता नमी को मापने के लिए हाइग्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, और आपको बता दें बैरोमीटर से वायुदाब मापा जाता है, बैरोमीटर से वायुदाब मापा जाता है, हाइग्रोमीटर से आर्द्रता आर्द्रता मापी जाती है, फैदोमीटर से दोस्तों समुद्र की गहराई मापी जाती है। ठीक है, अब मर्केली स्केल से भूकंप की तीव्रता, मर्केली स्केल से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। तो इस क्वेश्चन में पूछा है दोस्तों जल की आर्द्रता किससे मापी जाती है, तो हाइग्रोमीटर से। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर बी। अगले क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर है हमारा सोलह, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का मुख्यालय कहाँ है? तो इसरो का मुख्यालय दोस्तों बंगलुरु के कर्नाटक में है, इसका मुख्यालय बंगलुरु में है। ठीक है दोस्तों, आपको इससे संबंधित इसरो से संबंधित कुछ तथ्य बता दें। इसरो को हिंदी में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन कहते हैं। इसरो के जनक डॉक्टर विक्रम साराभाई हैं, जिसका गठन, इसरो का गठन उन्नीस सौ उनहत्तर, इसरो का गठन उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। इसका मुख्यालय बंगलुरु में है। ठीक है, इसरो को इंग्लिश में Indian Space and Research Organisation कहते हैं। इसका प्रक्षेपण केंद्र है आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। दोस्तों केस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, इसके एक्सप्लेनेशन को अच्छे से सुनिएगा। ठीक है दोस्तों, और गौर से सुनिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सुनीता विलियम्स कौन थी? सुनीता विलियम्स कौन है? ऑप्शन में लिखा है सुनीता विलियम्स कौन है। तो सुनीता विलियम्स एक अंतरिक्ष यात्री हैं। ठीक है, सुनीता विलियम्स का जन्म उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के माध्यम से अंतरिक्ष जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला हैं। यह भारत के गुजरात के अहमदाबाद से ताल्लुक़ रखती थी। ठीक है दोस्तों, अब आपको बता दें दोस्तों, प्रथम भारतीय मूल की अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला थी। ठीक है दोस्तों, प्रथम कल्पना चावला थी, दूसरी सुनीता विलियम्स थी। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, एक सौ अड़तीस दिया इसमें, क्रिसमस डे दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? क्रिसमस डे पच्चीस दिसंबर को मनाया जाता है दोस्तों। क्रिसमस डे पच्चीस दिसंबर को ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में मनाते हैं। प्रतिवर्ष पच्चीस दिसंबर के दिन लोग गिरजाघरों में जाकर प्रार्थना करते हैं, अपने घर में क्रिसमस ट्री की ट्री को बल्ब एवं सितारों से सजाते हैं। मित्र तथा संबंधी एक दूसरे के घर जाते हैं तथा उपहार एवं शुभकामनाएं देते हैं। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा एक सौ उनतालीस, खो खो की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं?
खो खो की एक टीम में नौ खिलाड़ी होते हैं दोस्तों, ऑप्शन बी राइट आंसर। ठीक है, 140 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित है। ठीक है दोस्तों, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित है। मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश के मंडला, यहाँ आपका एक है मंडला, मंडला में स्थित है। ठीक है दोस्तों, अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर है 141। पर्यावरण अध्ययन के लिए आप छात्रों को कौन से चैनल देखने का सुझाव देंगे? National Geography, Discovery, Animal Planet, यानी तीनों चैनल देखने को बोलेंगे। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 142 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त शिक्षण विधि है, इसमें से कौन सी उपयुक्त शिक्षण विधि सबसे अच्छी है? तो इसमें विचार गोष्ठी एवं कार्य योजना शिक्षण विधि सबसे अच्छी है। ठीक है दोस्तों, अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, रेटिंग स्केल में कौन सी तकनीक का उपयोग होता है? तो एक सौ तिरालीस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाए ऑप्शन ए, अवलोकन। रेटिंग स्केल में अवलोकन तकनीकी का उपयोग होता है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा 144। बच्चों में प्रतिदिन डायरी लिखने, मौसम दर्ज करने एवं उससे संबंधित प्रश्न पूछने पर बच्चों में किस कौशल का विकास होता है? तो इसमें दोस्तों बच्चे में संप्रेषण कौशल का विकास होता है, संप्रेषण कौशल का विकास होता है। दोस्तों वीडियो कैसा है, वीडियो को देखने के बाद कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो अच्छा था कि नहीं अच्छा था, कि क्या कमी है क्या नहीं कमी है, दोस्तों बताइएगा ज़रूर। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। 145, पर्यावरण अध्ययन में चित्र पढ़ना एक महत्वपूर्ण क्रियाकलाप है। निम्नलिखित में से कौन सा से संकेतक संकेतों का बच्चों के बच्चों में आकलन चित्र पढ़ने के द्वारा होता हो सकता है, पढ़ने के द्वारा हो सकता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अवलोकन और अभिलेखन पढ़ने के द्वारा हो सकता है। ठीक है दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा 146, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं।
पर्यावरण अध्ययन में संकल्पनाओं और मुद्दों को विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय के रूप में नहीं रखा गया है। यहाँ लिखा है मुद्दों पर विज्ञान और सामाजिक विज्ञान विषय के रूप में नहीं रखा गया है, क्यों? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इस आयु वर्ग के बच्चे अपने परिवेश को समग्र रूप से देखते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर है हमारा सैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है? यहाँ पूछा है नहीं है दोस्तों। ठीक है, तो कौन पर्यावरण पर्यावरण का उद्देश्य नहीं है? तो हमारा हो जाएगा बच्चों को पाठ्य पुस्तक की परिभाषाएं प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित करना, यह पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य नहीं है। बाकी तीनों उद्देश्य हैं। ठीक है दोस्तों, <clears throat> अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर है हमारा एक सौ अड़तालीस है, पर्यावरण अध्ययन पाठ्यक्रम बच्चों की समग्र शिक्षा का कारण बन सकता है यदि यह है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, एकीकृत, विषयगत, समावेशी, इसलिए राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों एक सौ उनचास, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण हेतु निम्न में से कौन सा उद्देश्य आवश्यक नहीं है? तो कौन सा उद्देश्य आवश्यक नहीं है दोस्तों? तो ऑप्शन बी, विज्ञान के आधारभूत प्रत्यक्षों और सिद्धांतों को रट कर याद कर लेना आवश्यक नहीं है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों वीडियो कैसा है वीडियो को कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों ऐसे पर्यावरण के प्रश्न हैं जो CTET में और MPTET में पूछे जा सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस प्रश्न को देखिएगा, लास्ट प्रश्न है, बहुत काफ़ी अच्छा प्रश्न है। पर्यावरण अध्ययन में बच्चों को पाठ्य पुस्तकों और शिक्षकों के अलावा अन्य स्रोतों की मदद लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, क्यों? क्यों प्रोत्साहित करना चाहिए? ऑप्शन ए है पर्यावरण अध्ययन सीखने के लिए पाठ्य पुस्तक और शिक्षक ही स्रोत नहीं है। ऑप्शन बी है यह पर्यावरण अध्ययन सीखने के लिए समुदायों और माता पिताओं की उपस्थिति का विकास करेगा। ऑप्शन सी है यह शिक्षकों को बच्चों की पृष्ठभूमि को जानने का अवसर देगा। और ऑप्शन डी है यह बच्चों के सौंदर्यगत और मनोक्रियात्मक कौशल का विकास करेगा। तो क्वेश्चन नंबर 150 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, तीन, तीन विकल्प सही रहेंगे, ये वाला और ये वाला और ये वाला, ये गलत हो जाएगा। ठीक है, right answer A, A B C. ठीक है दोस्तों। दोस्तों वीडियो कैसा है वीडियो को कमेंट, वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।